Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लेकर के आई हूँ, जो देखने में जितनी खूबसूरत है, बनाने में ही उतनी इजी भी है। इस डिज़ाइन को आप मल्टी कलर में भी बना सकती हैं और डबल कलर में भी बना सकती हैं। ये छोटी छोटी बोटियों की डिज़ाइन है, इसे आप बच्चों के स्वेटर, फ्रॉक, कोटी में डाल सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो आप फंदे डालेंगे वो आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। ये डिज़ाइन बैक साइड से शुरू होती है, इसलिए इस डिज़ाइन को शुरू करने के लिए एक हम प्राइमरी रो बनाते हैं, जो कि राइट साइड से बनाएंगे और सीधे सीधे फंदों से बनाएंगे। डिज़ाइन शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आती है, इस डिज़ाइन को बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, comment करें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। यहाँ मैंने 15 फंदे डाले हैं। फर्स्ट रो जो कि राइट साइड से है, सीधे सीधे फंदों से बना ली है। अब हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। इस डिज़ाइन में एक कलर की टू रो बिनी जाती हैं। यहाँ पर मेरी इस कलर से रो चल रही थी। अब हम दूसरा कलर चेंज करेंगे। तो हम क्या करेंगे, किस तरह से बनाएंगे, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, इस तरह स्लिप कर लेंगे और इसके बाद ये एक फंदा हम उल्टा बिन लेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बिन लेंगे। ये हम बैक साइड से बना रहे हैं। एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बिनेंगे। पूरी रो हम इसी तरह से बना लेंगे। एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा बुनेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। यहाँ पर मेरे पास लास्ट में एक फंदा बच रहा है, इसको हम स्लिप कर लेंगे। अब हम आ जाते हैं राइट साइड पर, जो कि डिज़ाइन की सेकंड रो है। अब हम क्या करेंगे, ये इस कलर से मैंने पूरी रो बनाई है। अब हम पहला फंदा जो है इसको भी बिन लेंगे। वैसे तो हम पहला फंदा स्लिप करके बनाते हैं, लेकिन यहाँ पर इस फंदे को बिन लेंगे और पूरी रो जो है उल्टे उल्टे फंदों से बना लेंगे। ये हमारी डिज़ाइन की सेकंड रो है, जो कि राइट साइड से है। पूरी रो उल्टे उल्टे फंदों से बनाई जाएगी। एक कलर की हमने टू रो ही बनाई है। बहुत ही सरल डिज़ाइन है और आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकती हैं। अब हम डिज़ाइन की थर्ड रो पर आए हैं। वैसे तो ये डिज़ाइन टू ही रो की है, लेकिन जब हम कलर चेंज करते हैं तो डिज़ाइन में जगह हम चेंज कर, डिज़ाइन की जगह जो है वो हम चेंज कर देते हैं, इसलिए ये टू रो की जगह फोर रो की डिज़ाइन हो जाएगी। अब हमें कलर चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, दूसरा कलर ले लेंगे। ये पहले मैंने क्या किया था, पहला फंदा स्लिप किया था, इसके बाद वाला फंदा बुना था एक उल्टा। इस बार क्या करेंगे, हम पहला ही फंदा बुन लेंगे, दूसरे कलर से पहला फंदा बुन लेंगे और इसके बाद वाला फंदा स्लिप करेंगे। क्या होगा कि जो फंदा हमने स्लिप किया था उस फंदे को हम बुनेंगे और जो फंदा हमने बुना था उस फंदे को हम स्लिप करेंगे। पूरी रो हम इसी तरह बनाएंगे, एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। ये हमारी डिजाइन की थर्ड रो है जो कि बैक साइड से है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, एक फंदा स्लिप करना है और एक फंदा उल्टा बुनना है। पूरी रो इसी तरह से हम बनाते चले जाएंगे। अब हम डिजाइन की फोर्थ रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। पूरी रो हमें सेकेंड रो की तरह बनानी है। क्या करना है, हमें सारे फंदे उल्टे उल्टे बिनने हैं। जो हमारी डिजाइन की फोर्थ रो है, जो सेकंड रो है, ये दोनों रो राइट साइड से हैं और इन इस रो में जो हमने सेकंड और फोर्थ रो बिन रहे हैं, इस रो में हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन देंगे और हमारी ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगी। फोर रो में हमारी ये डिज़ाइन कंप्लीट होती है। टू रो एक कलर की बनेगी और टू रो दूसरे कलर की बनेगी। ये इस तरह से हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। फोर रो हमने बना ली है। फोर रो पहले पहले बना चुके थे और फोर रो मैंने अभी बनाई है। हमारी ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी खूबसूरत और कितनी सरल डिज़ाइन है, इसे आप ज़रूर बनाएं। तो फिर मिलते हैं कल एक नई डिज़ाइन, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए Jai Mata Di.